ठीक है उर्मिलेश जी, मैं जरा अजय उपाध्याय जी से एक सवाल करना चाहूँगा। अजय उपाध्याय जी, मैं जानना चाह रहा था कि वापस तो ले लिया गया अध्यादेश को, लेकिन क्या सरकार अपनी साख को बचा पाई?
देखिए, सरकार की साख तो चली गई, नेता की साख ज़रूर बन गई।
हम्म हम्म
तो Rahul Gandhi as a leader establish हो गए कि कांग्रेस पार्टी में सबसे बड़े नेता वही हैं और वो जो चाहेंगे वही होगा, ये तो एस्टैब्लिश हो गया। लेकिन इसमें सरकार की साख निश्चित तौर पे डैमेज हुई है, कैबिनेट की साख निश्चित तौर पे डैमेज हुई है और मुझे लगता है कि प्रधानमंत्री के पद का जो महत्व है वो भी कुछ हद तक बढ़ा है, सीमित हुआ है। यदि हम इसको देखना चाहें राजनीतिक परिप्रेक्ष्य में तो ये साफ जाहिर होता है कि आखिर राहुल के जिस भूमिका की उम्मीद थी हमें 2014 के चुनाव में, उसकी भूमिका उसके कंटूर्स बहुत साफ हैं, उसके जो इर्द गिर्द के इलाके हैं वो बहुत साफ हैं, उसका जो भूगोल है वो बहुत साफ है और अब दिखाई पड़ता है कि राहुल गांधी कांग्रेस पार्टी में एक नेता के तौर पे 2014 के चुनाव में भाग लेंगे और नरेंद्र मोदी का सामना शायद आमने सामने खुल के करें।
हम्म
जिस बात को लेकर आशंका थी कि शायद कहीं ऐसा ना हो कि कांग्रेस कोई लीडर प्रोजेक्ट ना करे और मोदी बनाम कांग्रेस जैसा चुनाव हो, तो अब स्थिति ऐसी दिखती है कि ये चुनाव शायद राहुल बनाम मोदी होगा।
हम्म। सतीश जी, एक चीज जो समझना चाहते हैं लोग भी कि आखिर इस अध्यादेश को वापस लिया गया, लेकिन लाने की ऐसी जरूरत क्यों पड़ी थी? आखिर ऐसा कदम उठा ही क्यों जिसको वापस लेना लेने की जरूरत पड़ गई?
देखिए, जो पुरानी कांग्रेस है या गठबंधन के गांठ में चलती हुई कांग्रेस है और जितनी भी गठबंधन की कांग्रेस की वाली यूपीए की पार्टियाँ हैं वो कांग्रेस के लाश के ऊपर जो है वो आगे बढ़ी हैं।
हम्म
मुझे लगता है कि ये पहले वाली बात थी कि यूपीए वन, यूपीए टू उस कोएलिशन को बना के रखा जाए, वो वाली जो सोच थी, वो वाली जो धड़ा है, उनको लगता था कि लालू अहम है, फलाना ठिकाना सब अहम है, और उसके बाद जो है उनके दिमाग में शायद ये बात चली आई, चाहे राहुल के नीतियों से, उनके बयानों से, उनकी बातों से लगता है कि कांग्रेस को जिंदा करना पड़ेगा तो अकेले बलबूते करना पड़ेगा। तो मुझे लगता है कि जो दूसरी वाली नई सोच है, नए पौध की सोच है, नए नेता की सोच है, उसको उन्होंने इसको ठीक समझा है। और 206 उनको सीटें भी आई थी पिछली बार, तो उनको अब लगता है कि कांग्रेस भले ही ऑपोजिशन में बैठे, लेकिन कांग्रेस को जिंदा करना या कांग्रेस को अपने बलबूते खड़ा करना अति आवश्यक है। बैसाखी पर और गठबंधन के युग में मुलायम, माया या लालू के बदौलत अगर ये कांग्रेस या सरकार या यूपीए चले तो शायद ये लगता है कि वो छोटे कॉम्प्रोमाइज़ जिसको वो बताते हैं राहुल गांधी, वो उनको मंजूर नहीं है।
हम्म यानी कि ये मानकर चला जाए कि ये एक दूरदर्शिता का परिचय कहीं ना कहीं यहाँ पर दिया गया है। एक कुछ बयान और सामने आए हैं, जरा इन बयानों पर भी नजर डालते हैं, फिर चर्चा को आगे बढ़ाएँगे।
ये जो अध्यादेश सरकार ने लाया था वो दुष्ट बुद्धि से लाया था, अपनों को बचाने के लिए लाया था। पूरा देश में विरोध था। राहुल जी ने तो इस अध्यादेश के लिए वोट दिया था खुद उसके पक्ष में, तो उनका तो पाखंड है विरोध। और जिस तरह से भाषा प्रधानमंत्री के लिए इस्तेमाल किया, कोई भी स्वाभिमानी प्रधानमंत्री तो इस पे इस्तीफा दे देता, लेकिन ये प्रधानमंत्री का चॉइस है, वो दे न दे। लेकिन अगर सचमुच में अध्यादेश किसी ने रोका है तो उसका श्रेय भारतीय जनता पार्टी और मूल तौर से राष्ट्रपति महोदय को जाता है।
हम तो पहले से ये अध्यादेश के खिलाफ थे और यूपीए सरकार बार बार इस तरह के अध्यादेश ले आ रहे हैं, ये तो जनवाद के खिलाफ है।
राय पहले ही दे दी थी और कोई अगर अनुचित कार्य हो या कोई गलती हो जाए तो उसको सुधारने से प्रतिष्ठा गिरती नहीं है, बल्कि प्रतिष्ठा बढ़ती है।
जी, सबसे दिलचस्प बयान यहाँ पर नीतीश कुमार का समझ में आ रहा है। ऐसे में उर्मिलेश जी, उनका बयान भी आपने सुना कि अगर फैसले को वापस ले लिया जाता है तो उसमें प्रधानमंत्री का कद कम नहीं होता। प्रतिक्रिया आपकी।
नीतीश कुमार जी इस वक्त और उनकी पार्टी कांग्रेस पार्टी के आ, सबसे प्रबल समर्थक और प्रबल एलआई के तौर पे उभर रहे हैं, एलआई हुए बगैर।
हम्म।
कई बार ऐसा लगता है कि कांग्रेस के प्रवक्ता अगर न बोल रहे हो और जेडीयू का कोई व्यक्ति बोल रहा हो तो लगेगा आपको कि कांग्रेस का प्रवक्ता ही कोई बोल रहा है। तो अब लेकिन ये मुझे नहीं समझ में आ रहा है कि नीतीश कुमार जैसा पढ़ा लिखा समझदार सुचिंतित व्यक्ति ये कैसे मान रहा है कि इसमें प्रधानमंत्री जी का कद बढ़ गया। राहुल गांधी का कद बढ़ा है, उनकी राजनीतिक हैसियत बढ़ी है, उनकी अथॉरिटी बढ़ी है, लेकिन प्रधानमंत्री, उनकी कैबिनेट, कांग्रेस के कोर ग्रुप और कांग्रेस पार्टी की पूरी की पूरी जो लीडरशिप है, वर्किंग कमेटी, उसका कद कैसे बढ़ा है, ये तो कम से कम राजनीतिक भारत की राजनीति का एक सामान्य विद्यार्थी होने के नाते मुझे ये बात नहीं समझ में आ रही है।
अजय उपाध्याय जी, आपको भी लगता है कि ये नफा नुकसान वाला बयान है पूरी तरह से नीतीश कुमार का, वो भी समझ रहे हैं कि अभी किसके साथ जाना बेहतर है?
देखिए, लालू को जिस दिन सजा होनी थी उसके ठीक दो दिन पहले राहुल गांधी का ये बयान इस बात का प्रमाण है कि उन्होंने बहुत सधी हुई राजनीति के साथ उस दिन वो बयान दिया और ये साफ कर दिया कि लालू के लिए यूपीए सरकार अपनी छवि नहीं बलिदान करेगी, यानी वो जेडीयू के साथ हाथ बढ़ाने को तैयार है। वो अलायंस प्री पोल भी हो सकता है और पोस्ट पोल भी हो सकता है। तो जो फैसला लालू की सज़ा के दो दिन पहले लिया गया है उसमें ये राजनीति तो सब लोग जो भी थोड़ा बहुत राजनीति को ठीक से समझते हैं वो देख रहे थे कि जेडीयू के साथ अब कांग्रेस आगे बढ़ने को तैयार है और इस हद तक तैयार है कि वो लालू की कीमत पर अब कोई काम नहीं करना चाहती है।
हम्म।
लालू की कीमत पर कोई काम नहीं करना चाहते। दो सवाल सतीश जी आपका एक साथ मेरा। पहला सवाल ये कि जिस तरीके से नीतीश कुमार का बयान सामने आ रहा है, लग रहा है कि पर्दे के पीछे पूरी तरह से तैयारी हो गई है कि एक साथ चलना है। दूसरा सवाल मेरा ये कि लालू प्रसाद यादव को लेकर के चलिए सेक्रीफाई नहीं कर सकते, लेकिन रशीद मसूद का भी नाम अब तो आ गया इसमें।
देखिए, रशीद मसूद कांग्रेस के लिए बहुत मैटर नहीं करते और रशीद मसूद कांग्रेस में ऐसे ऐसे कई हैं तो उसके लिए उनका ये आ, कोई बात कहेंगे ऐसा नहीं है।
हम्म। जी। हम्म।
दरअसल आप ये देखिए कि आज हुआ क्या, एक चीज़ देखने लायक है।
हम्म। हम्म।
नरेंद्र मोदी आज दिल्ली आए थे, लेकिन आज सिर्फ राहुल का आदेश अध्यादेश पे भारी पड़ रहा है तमाम पूरे मीडिया के अंदर।
हम्म। जी।
तो राहुल की छवि जैसा कि उन्मेलेश जी कह रहे थे आ, उससे तो बढ़ी है और वो स्थापित हुए हैं, इसमें कहीं से कोई दो राय नहीं है। दूसरी बात जो आपने नीतीश कुमार वाली बात पूछी, तो ये तो मैं शुरू से ही कह रहा हूँ कि नीतीश कुमार जो मोदी की पार्टी से अलग हुए, उनका गठबंधन टूटा, तो उसके पीछे मकसद ये साफ था कि कांग्रेस की से नज़दीकियाँ उसी समय बढ़ा ली जाएं और लालू प्रसाद यादव को कांग्रेस से थोड़ा दूर रखा जाए, इसलिए वो अलग हुआ।
हम्म।
नहीं तो इतने दिन साथ चले, इसका अचानक से ये डिवोर्स क्यों हुआ, ये बात हम लोगों को समझनी पड़ेगी। और तीसरी बात यह है कि जो मनमोहन सिंह आज राहुल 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 हो रहा है, मनमोहन सिंह जो कल तक जब जहाज में लौट रहे थे, उनकी जो आ, उनका जो रुख और इतना आक्रामक था, जिसमें उन्होंने कहा कि राहुल गांधी ने उनसे अपॉइंटमेंट मांगा है, उन्होंने कहा कि अप्स और डाउन्स तो लगे रहते हैं, उन्होंने कहा कि कांग्रेस में इसकी दो बार चर्चा, कैबिनेट में दो बार चर्चा हुई थी और जो है कैबिनेट में भी चर्चा हुई थी। तो अचानक से कल रात से अब तक क्या हुआ जो ये अध्यादेश वापस इतनी जल्दी ले लिया गया। दरअसल कई पार्टियां भी विरोध कर रही थी।
हम्म।
एनसीपी कह रही है कि राहुल का बयान जो है वो कांग्रेस का बयान नहीं हो सकता, लेकिन अंततः तो चली राहुल की ना, यानी राहुल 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 कांग्रेस। अब ये है, आप इसको जरा सा फिल्मी अंदाज में कहें तो ये सरकार राज नहीं, अब राहुल राज है।
राहुल राज जी हाँ।
यूपीए में शायद और उससे ज़्यादा कहीं कांग्रेस में।
तो उर्मिलेश जी, जैसे भाजपा मोदीमय हो गई है, क्या मान के चला जाए कि कांग्रेस अब राहुल राज हो गई है?
नहीं, बिल्कुल इसमें कोई दो राय नहीं, क्योंकि मैंने जैसे पहले कहा कि कांग्रेस कोई कैडर बेस्ड पार्टी नहीं है, ये नेता आधारित पार्टी है।
हम्म। हम्म।
तो उसमें नेता की तलाश थी, क्योंकि आप जानते हैं डॉक्टर मनमोहन सिंह के प्रति पूरा आदर रखते हुए भी मैं निजी तौर पे मैं मानता हूं और बहुत सारे राजनीतिक पर्यवेक्षक मानते हैं कि भाई उस तरह के वो पॉलिटिकल लीडर नहीं है जिस तरह कांग्रेस पार्टी को चाहिए। तो सोनिया गांधी जी ने जब उनका नाम प्रस्तावित हुआ था प्रधानमंत्री के लिए, आपको याद होगा मैं 2004 की बात कर रहा हूं, तो उन्होंने अपने ताज को एक तरह से ट्रांसफर कर दिया आदरणीय मनमोहन सिंह जी को तर, की तरफ।
हम्म। हम्म।
तो कांग्रेस को तब से एक नेता की तलाश थी और धीरे धीरे राहुल जी को कहा जा रहा था कि वो उभरें उभरें आगे आवें और वो लें, तो कुल मिलाकर उन्होंने विरासत को संभाला है। अब देखना यह है कि इस इसको कैसे वो आगे ले जाते हैं, किस तरह किस तरह पार्टी को नेतृत्व देते हैं, क्योंकि 2014 के चुनाव में एक संकट यह है कि कांग्रेस पार्टी पहले के मुकाबले कमजोर हुई है। सरकार की नाकामियों और विफलताओं की वजह से उसको लेकर लोगों में नाराजगी बढ़ी है, उसके क्षेत्र सिमटे हैं। आंध्र प्रदेश बहुत बड़ा उसका जनाधार था, लेकिन वो तेलंगाना की लड़ाई की वजह से और उसमें मिसहैंडलिंग की वजह से कमजोर हुई है। साउथ में अगर देखा जाए तो कर्नाटक के अलावा कांग्रेस कहीं बढ़ती नजर नहीं आ रही है। नॉर्थ में जो हाल है बहुत इंप्रूवमेंट नहीं है। नॉर्थ ईस्ट में कमोबेश एक तरह का स्टेटस को है। तो ऐसे में राहुल गांधी कैसे अपने गठबंधन को देखेंगे, कैसे अपने पार्टी का जनाधार बढ़ाएंगे, कैसे गठबंधन के दौर में अपनी पार्टी को इतना सुदृढ़ करें कि वो नेतृत्व में स्वयं आ जाएं, ये बहुत मुश्किल सवाल है।
जी।